हेलो एवरीवन, Mydreameducation में आप सबका स्वागत है। आज हम देखेंगे Is Am Are का प्रयोग। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले देखेंगे Is का प्रयोग। Is का मतलब है है। Is का प्रयोग this, that, he, she, it एवं सिंगुलर नाउन के साथ करते हैं। सिंगुलर नाउन किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान का नाम होता है। चलिए इसके simple sentences देखते देखें। इसके simple sentences है जैसे वह एक कार है, that is a car. वह एक संतरा है, this that is an orange. यह एक स्कूल है, this is a school. यह एक यह एक बगीचा है, this is a garden. वह एक लड़की है, she is a girl. Ram एक छात्र है, Ram is a student. Negative sentences, वह एक घर नहीं है, that is not a home. Ram बुद्धिमान नहीं है, Ram is not intelligent. Sita मूर्ख नहीं है, Sita is not fool. बिल्ली काली नहीं है, cat is not black. नदी गहरी नहीं है, river is not deep. पहाड़ ऊंचा नहीं है, mountain is not high. अब देखते हैं interrogative sentences. Interrogative sentence दो प्रकार के होते हैं। सबसे पहले यस और नो टाइप, जिनका जवाब हम हाँ या ना में दे सकते हैं। दूसरे होते हैं क्वेश्चन वर्ड इंटरोगेटिव। इनका चलिए तो सबसे पहले देखते हैं यस और नो टाइप interrogative sentences. तो इसका फॉर्मूला है is plus subject plus object. इसके सेंटेंसेस में क्या वह पतंग है, सॉरी यहाँ पर ये लिख दिए, यहाँ ये नहीं होना चाहिए। Is that a kite, क्या वह छाता है। Is that a sorry is that umbrella, क्या राधा ठीक है। Is Radha well, क्या राम सही है। Is Ram right, क्या गाय सफ़ेद है। Is cow white, क्या बच्चा नटखट है। Is baby naughty. अब देखें क्वेश्चन वर्ड टाइप इंटरोगेटिव। ये इंटरोगेटिव क्वेश्चन वर्ड, इनका फॉर्मूला है question word plus is plus subject plus object. तो फॉर एग्जाम्पल, क्या वह क्या है, what is that. Mohan कहाँ है, where is Mohan. वह दुखी क्यों है, why is he sad. वह कैसी है, how is she. वह लड़का कौन है, who is that boy. वह लड़का कौन है, who is that boy. यह किताब किसकी है, whose is this book. तो ये हो ये रहा इज का प्रयोग हो गया। आई अब देखते हैं अब देखते हैं आर का प्रयोग। आर का अर्थ होता है और हो। आर का प्रयोग they, we, you, these, those एवं प्लूरल नाउन के साथ होता है। तो प्लूरल नाउन दो या दो से अधिक व्यक्तियों, वस्तुओं या स्थानों के नाम को कहते हैं। चल अब इनके सेंटेंसेस देखते हैं। सबसे पहले देखेंगे सिंपल सेंटेंस। वे घर हैं, those are homes. हम विद्यार्थी हैं, we are students. तुम एक पेंटर हो, you are a painter. ये ये पुस्तकें हैं, these are books. वे आम हैं, those are mango. Negative sentence. ये कुर्सियाँ नहीं हैं, these are not chairs. वे पंखे नहीं हैं, those are not fans. तुम एक अच्छे अध्यापक नहीं हो, you are not a good teacher. हम बीमार नहीं हैं, we are not sick. Way doctor नहीं हैं, they are not doctors. Interrogative sentence. इसमें भी interrogative sentence दो प्रकार के होते हैं, yes no type, question word type. तो इसका फॉर्मूला भी सेम है, are plus subject plus object. इसका है question word plus are subject plus object. चलिए अब सेंटेंस देखते हैं। क्या वे पौधे हैं? Are those plants. क्या ये कुर्सियां हैं? Are these chairs. क्या तुम खुश हो? Are you happy. क्या हम गलत हैं? Are we wrong. क्या वे बुद्धिमान हैं? Are they intelligent. Question word sentences. तुम कौन हो? Who are you. वे कैसे हैं? How are they. तुम नाराज क्यों हो? Why are you angry. ये किताबें बे, सॉरी बे किताबें कैसी हैं? How are those books. यह कौन सा कमरा है? Which room is this. अब बात करते हैं एम के प्रयोग की। एम का प्रयोग, एम का अर्थ होता है हूँ। एम का प्रयोग केवल आई के साथ ही किया जाता है। कि तो सबसे इसके simple sentence देखते हैं, मैं खुश हूँ, I am happy. मैं राधिका हूँ, I am Radhika. मैं एक वकील हूँ, I am a lawyer. मैं ठीक हूँ, I am fine. Negative sentences. मैं खुश नहीं हूँ, I am not happy. मैं नाराज नहीं हूँ, I am not angry. मैं मैं राधिका नहीं हूँ, I am not Radhika. Interrogative sentence. क्या मैं एक डॉक्टर हूँ? Am I a doctor. क्या क्या मैं एक बुद्धिमान लड़का हूँ? Am I an intelligent boy. क्या मैं नाराज हूँ? Am I angry. तो ये थे हमारे Is Am Are का प्रयोग। आ, <clears throat>